जय हिंद दोस्तों, मैं मुकेश कुमार Notebook Studies में आप सभी का स्वागत करता हूं। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम, मैं सुपर थर्टी क्वेश्चन लेके आया हूं और यह सुपर जो क्वेश्चन है थर्टी क्वेश्चन, ये आपके थोड़े से मॉडरेट लेवल के रहेंगे, थोड़े से टफ रहेंगे, आ, क्योंकि जनरली सब क्वेश्चन जो होते हैं, जो क्वेश्चन बैंक वगैरह में और जनरली आए रहते हैं तो उनका आंसर सब दे देते हैं। लेकिन अगर आप इसमें आपका तीस में अगर पंद्रह से बीस क्वेश्चन का आंसर दे देते हैं तो समझिए कि आपकी एक तैयारी एक अच्छी है, आपका एग्जाम क्वालिफाई करने का चांसेस बढ़ जाता है। तो आप लोगों का इसमें कितना मार्क्स आ रहा है, कितने क्वेश्चन का आप लोग आंसर दे पा रहे हैं, ये मुझे जरूर बताइएगा। और यह जो क्वेश्चन है आपके आने वाले सभी एग्जाम 66 BPSC, Bihar दरोगा, BSSC तथा अन्य जो भी प्रतियोगी परीक्षा होने वाले हैं उन सब के लिए यह महत्वपूर्ण बन जाता है। तो चलिए फ्रेंड शुरू करते हैं और इसको मैं जो हूँ साथ में डिस्क्राइब भी करता चला जाऊँगा। तो अगर आप लोग मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर देंगे, बेल में जाके ऑल पे क्लिक कर दे ताकि मैं जो भी वीडियो अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो आइए फ्रेंड्स शुरू करते हैं। तो फर्स्ट क्वेश्चन है आपका है कि आ, किस वायसराय द्वारा हिंदू महिलाओं को संपत्ति का अधिकार प्रदान किया गया? संपत्ति का अधिकार। तो फ्रेंड ये जो थे, मैं आपको एक से दो सेकंड टाइम दे रहा हूं। चलिए, तो इसका आंसर होगा B, Lord Auckland. Lord Auckland जो थे उनके द्वारा हिंदू महिलाओं को संपत्ति का अधिकार प्रदान किया गया। बात कर ले अगर हम लोग कैसे याद करेंगे, मैं बीच बीच में ट्रिक भी दे दूंगा। तो संपत्ति किससे संबंधित होता है? संपत्ति लैंड इसको मतलब अगर संपत्ति में आपका जैसे पैसा कौड़ी तो मनी होता ही है, उसके साथ साथ लैंड भूमि भी, तो लैंड याद रखिएगा तो ऑकलैंड। बस आप इसको ट्रिक से ऐसे ही समझिए। नेक्स्ट आते हैं दो नंबर में, भारत का सबसे छोटा राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है? आंसर दीजिए। तो इसका आंसर हो जाएगा आपका साउथ बटन द्वीप, दो का सी। इसको कैसे याद करेंगे हम लोग साउथ बटन द्वीप? तो बटन देखिए यहाँ फ्रेंड बटन है और बटन बहुत छोटा होता है, तो बस ऐसे ही याद रखिएगा, छोटा राष्ट्रीय उद्यान बटन है और यह अंडमान में है। ठीक है फ्रेंड, अंडमान निकोबार में। तीन नंबर, किस रोग को थायराइड की आत्महत्या कहते हैं? आंसर दीजिए इसका। तो इसका आंसर होगा आपका हाशिमोटो। हाशिमोटो को थायराइड की आत्महत्या कहते हैं। अब कैसे कोई हम लोग याद करेंगे, आप देखिए जब थायराइड किसी को हो जाता है, आपके गले में जनरली होता है तो गले में बढ़ जाता है आपका एक टॉन्सिल जैसा आप देखते होंगे, या फिर थायराइड टीएसएच इसका टेस्ट होता है, तो जब बढ़ जाता है तो आदमी थायराइड बढ़ने से मोटा हो जाता है। ठीक है, दो तरह का थायराइड होता है, एक पतला और एक मोटा, जिसमें जनरली आप देखते होंगे जिसको थायराइड होता है ना लेडीज़ या जेंट्स में, और जनरली लेडीज़ में ज़्यादा ही होती है, तो वो मोटा हो जाता है। तो मोटा हाशिमोटो याद रखिएगा, थायराइड हाशिमोटो। ठीक है, तो नेक्स्ट क्वेश्चन है चार नंबर, जून 2020 में माइकल मार्टिन किस देश के नए प्रधानमंत्री बने हैं? तो इसका आंसर हो जाएगा आपका चार का ए आयरलैंड। चार का ए आयरलैंड में माइकल मार्टिन इसके नए प्रधानमंत्री बने हैं। नेक्स्ट है पांच नंबर, बिहार आने वाला प्रथम अंग्रेज कौन था?
तो इसके आंसर हो जाएंगे आपके रॉले फिच। रॉले फिच जो है बिहार आने वाला प्रथम अंग्रेज था और यह अकबर के दरबार में आया था। बात कर ले अगर कैप्टन हॉकिंस यानी विलियम हॉकिंस की, तो यह जहांगीर के दरबार में आए थे और ये जो थे इनको हॉकिंस द्वारा मनसब भी प्रदान किया गया था, इसे ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट है, पीला एंजाइम किसे कहते हैं? छः का, तो इसका आंसर होगा सिक्स का ए, सिक्स का नहीं फ्रेंड्स, सिक्स का सॉरी ए नहीं होगा, सिक्स का जो होगा वह बी हो जाएगा आपका B two. Vitamin B two को पीला एंजाइम कहते हैं। विटामिन बी टू का रासायनिक नाम जो केमिकल फॉर्मूला होता है वह होता है आपका राइबोफ्लोविन। विटामिन बी वन को हम लोग थाइमिन बोलते हैं, बी ट्वेल्व को साइनाकोबालामाइन बोलते हैं तथा विटामिन बी फाइव को हम लोग आपका पैंथोनिक अम्ल भी कहते हैं। नेक्स्ट है, याकूत किस देश की प्रमुख जनजाति है? तो याकूत जो है वह आपका सेवन का हो जाएगा आपका सी, रूस की जनजाति है याकूत। अगर बात कर लें अमेरिका की, तो अमेरिका में आप लोग रेड इंडियन जो जनजाति है वह अमेरिका की जनजाति है। नेक्स्ट आते हैं, संसद में मनोनीत सदस्यों की कुल संख्या कितनी है? सोच के जवाब दीजिएगा इसका। तो इसका आंसर हो जाएगा आठ का आपका संसद में मनोनीत सदस्यों की संख्या आपका बारह है। फ्रेंड आप लोग सोच रहे होंगे कि चौदह, क्योंकि दो आंगल जो है, दो आंगल जो राष्ट्रपति द्वारा लोकसभा में दो आंगल की और राज्यसभा में बारह आपका साहित्य कला अकादमी से, तो कुल चौदह होना चाहिए, नहीं, लेकिन अब संसद में दो जो आंगल समुदाय के मनोनीत किए जाते हैं राष्ट्रपति द्वारा, उनको हटा दिया गया है, इसे ध्यान रखिएगा। तो यह जो जनवरी में शायद हटाया गया है, तो संसद में अब मनोनीत सदस्यों की संख्या केवल बारह हो जाएगी। राज्यसभा में जो बारह व्यक्तियों की जो राष्ट्रपति द्वारा मनोनीत किया जाता है, तो इसे याद रखिएगा, चौदह आंसर नहीं होगा, तो बारह आठ का बी। नेक्स्ट आते हैं, निम्नलिखित में से किस तट की रेखा सर्वाधिक लंबी है? तो आंसर होगा नाइन का आपका ए, अंडमान निकोबार। आप लोग सोच रहे होंगे गुजरात, यहाँ बात हो रही है कि इसमें या ऐसा नहीं लिखा है कि राज्यों में, निम्नलिखित में अगर आप लोगों का राज्य और केंद्र शासित दोनों दिया जाए तो अंडमान निकोबार की जो तट रेखा है वह सर्वाधिक लंबी है। अगर भारत बात कर ले राज्यों की, किस राज्य की तट रेखा सबसे ज़्यादा लंबी है, तो वह हो जाएगी गुजरात। और भारत में नौ राज्य जो हैं, नौ नौ राज्य वह उनकी तट से उनकी सीमा लगती है। नेक्स्ट आते हैं, बर्मा को भारत से कब पृथक किया गया था?
तो नौ दस का आंसर हो जाएगा सी, 1937 में बर्मा को भारत से अलग किया गया था। ग्यारह, सिंधु घाटी स्थल चन्हुदड़ो किस नदी के किनारे स्थित है फ्रेंड? तो ग्यारह का आंसर हो जाएगा आपका सिंधु नदी। सिंधु नदी के किनारे चन्हुदड़ो है। इसको कैसे याद करेंगे, मैंने ट्रिक भी दिया है, आप प्लेलिस्ट में देख सकते हैं। तो आपका हड़प्पा नदी, सॉरी फ्रेंड, मोहनजोदड़ो और आपका चन्हुदड़ो, तो देख लीजिए मोहन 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 जोदड़ो दड़ो है और चन्हुदड़ो में भी दौड़ो है। तो आपका पीवी सिंधु जो है कोर्ट में दौड़ती रहती है, ठीक है, बैडमिंटन खेलती है, कोर्ट में दौड़ दौड़ती है, तो सिंधु, पीवी सिंधु ऐसे याद रखिएगा। उसके साथ साथ वो कोर्ट में दौड़ती है, बैडमिंटन के कोर्ट में, तो कोर्ट क्या होता है आपका, कोटदी जी, एक कोटदी जी भी सिंधु घाटी स्थल है, वो, वो भी आपका सिंधु नदी के किनारे है। तो ऐसे आप इसे ट्रिक से याद रखिएगा, कोर्ट में दौड़ती है पीवी सिंधु, इसलिए सिंधु, ठीक है, तो दौड़ती है इसलिए सिंधु नदी। बारह नंबर है, बुलेट प्रूफ सामग्री बनाने के लिए निम्नलिखित में से किस पॉलीमर का यानी बहुलक का उपयोग किया जाता है? तो बारह का आंसर हो जाएगा आपका सी, पॉलीएमाइड। ध्यान रखिएगा, इसका काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। मूलतः उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीशों की संख्या कितनी निश्चित की गई थी? तेरह का आंसर हो जाएगा आपका यानी ए, तेरह का ए आठ, यानी शुरू में, शुरुआत में जब उच्चतम न्यायालय बना है आपका 28 जनवरी 1950 को, तो उस, उस समय उच्चतम न्यायालय में न्यायाधीशों की संख्या आठ थी। बाद में 1956 में संशोधन करके यानी बढ़ाकर 10 कर दिया गया। और वर्तमान में अगर बात करें तो उच्चतम न्यायालयों में न्यायाधीशों की संख्या 33 प्लस एक यानी एक जो है आपके चीफ जस्टिस, तो 34 हो गई है। और वर्तमान में चीफ जस्टिस जो है वे आपके अरविंद बोबड़े जी हैं। नेक्स्ट आते हैं, डेनिस द्वारा प्रथम फैक्ट्री कहाँ लगाई गई थी? तो इसका आंसर हो जाएगा आपका त्रावनकोर में यह आपका डेनिस द्वारा प्रथम फैक्ट्री लगाई गई थी। त्रावनकोर या तंजोर में भी लगाई गई थी। इसे कैसे याद करेंगे, तो मैंने ट्रिक भी दिया है डेनिस। तो आप लोग जानते हैं कि डैनी एक विलेन है, खलनायक है डैनी, तो उसको हम लोग जोर से मारेंगे तो तंजोर में या त्रावनकोर या तान के मारेंगे, डैनी को जोर से मारेंगे, टान के मारेंगे तो त्रावनकोर अंग्रेजों द्वारा सूरत में लगाई गई थी प्रथम फैक्ट्री। 1608 ईस्वी में शुरुआत की गई थी, हालांकि 1613 में यह कंप्लीट हुआ था। लेकिन क्वेश्चन आ जाएगा कि दक्षिण भारत में अंग्रेजों द्वारा प्रथम फैक्ट्री कब लगाई गई, तो 1611 में मछलीपट्टनम में। नेक्स्ट आते हैं, और पुर्तगालियों द्वारा कोचिन में लगाई गई थी का आपका प्रथम फैक्ट्री तथा फ्रेंच द्वारा आपका मुस्लिमपट्टनम में। नेक्स्ट आते हैं हम लोग, संविधान सभा में बिहार के कुल कितने प्रतिनिधि थे? तो पंद्रह का आंसर होगा आपका संविधान सभा का पंद्रह का डी छत्तीस। तो कैसे याद रखेंगे, बिहार की स्थापना बिहार को उड़ीसा से अलग करके 1936 में ही बिहार को उड़ीसा से अलग कर दिया गया, स्थापना हुआ था, तो 36 आंसर याद रखिएगा। नेक्स्ट है, बिहार के भौगोलिक क्षेत्रफल में कितने प्रतिशत हिस्से पे वनावरण एवं वृक्ष आवरण है, यानी वृक्ष और वन दोनों हैं। ये काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो 9.89% वर्तमान में है। नेक्स्ट आते हैं सत्रह, भारत में पहली बार केंद्र सरकार के विरुद्ध लोकसभा में अविश्वास प्रस्ताव लाया गया, कब लगा, लाया गया था? तो इसका आंसर हो जाएगा सत्रह का आपका उन्नीस सौ तिरसठ। ये अविश्वास प्रस्ताव जो लाया गया था वह उन्नीस सौ तिरसठ में जवाहरलाल नेहरू की सरकार थी, उस समय यह लाया गया था, तो इसे आप ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट है, भारत का सबसे पश्चिमी बिंदु गौरमोता, जो आपका, जिसको हम लोग सरकिक भी बोलते हैं, गुजरात में है, कितने डिग्री देशांतर पर स्थित है? तो इसका आंसर हो जाएगा अठारह का अड़सठ डिग्री सात मिनट। भारत का जो अक्षांशीय विस्तार है वह आठ डिग्री चार मिनट दक्षिण से लेकर सैंतीस डिग्री छः मिनट उत्तर तक इस तरह, तथा पश्चिम से पूरब अड़सठ डिग्री सात मिनट से संतानवे डिग्री पच्चीस मिनट तक पश्चिम से पूरब में इसका देशांतरीय विस्तार है, तो इसे आप ध्यान रखिएगा। भारत का आठ डिग्री चार मिनट से सैंतीस डिग्री छः मिनट से संतानवे डिग्री पच्चीस मिनट से अड़सठ डिग्री अड़सठ डिग्री सॉरी फ्रेंड आठ अड़सठ डिग्री सात मिनट से संतानवे डिग्री पच्चीस मिनट से इसका विस्तार है। और सबसे उत्तरी बिंदु जो है वह आपका इंदिरा कॉल है, सबसे दक्षिणी बिंदु इंदिरा पॉइंट है, मुख्य भूमि की बात कर रहा हूं मैं। सबसे पश्चिमी बिंदु गौर माता तथा सबसे पूर्वी बिंदु संतानवे डिग्री पच्चीस मिनट में वह अरुणाचल प्रदेश में कीबिथू है। नेक्स्ट आते हैं उन्नीस नंबर, वास्को डी गामा का कालीकट पहुंचने पर किस शासक ने भव्य स्वागत किया था? तो इसका आंसर हो जाएगा आपका, आप लोग खोज रहे होंगे जमोरियन, तो नहीं, इसका आंसर है सामुरी, जमोरियन फ्रेंड। चलिए आंसर इसका हो जाएगा सामुरी, क्योंकि सामुरी जो थे उनका स्वागत किया गया था। सामुरी शासक का नाम था, लेकिन जो उनको उपाधि दी गई थी वह जमोरियन दी गई थी। तो जमोरियन रहे तो जमोरियन भी मारिए, अगर सामुरी है तो सामुरी भी मारिए, दोनों को याद रखिएगा। शासक का नाम सामुरी था और उनको जो टाइटल दिया गया था वह जामोरिन था, इसलिए मैं इस क्वेश्चन को लेके आया हूं। अगर ट्रिकी भी कर दे तो आप इसमें फंसे नहीं। नेक्स्ट है बीस नंबर, संविधान के किस भाग में सहकारी समितियों का उपबंध किया गया है?
तो यह जो किया गया है सहकारी समितियों का उपबंध संविधान के भाग नौ का ख में किया गया है। तो वर्तमान में अगर हम लोग बात कर ले तो भारत वर्तमान में 22 भाग है, 22 भाग है, 12 अनुसूची है और अनुच्छेदों की संख्या आर्टिकल जो है चार सौ पंचानवे के आसपास, अनुच्छेद 444 से ज़्यादा हैं, 444 से चार सौ तो आपके जो मुख्यतः पूछे जाते हैं अनुसूची और भाग। तो अगर आप लोगों को अब लग रहा है कि नहीं सही में क्वेश्चन टफ हैं, आप लोगों को पसंद आ रहा है, तो जरूर एक बार इसे लाइक कीजिए और मुझे कमेंट करके जरूर बताइए कि आपका कितना मार्क्स आ रहा है। नेक्स्ट है 21 नंबर फ्रेंड, 21 है, भारत में सर्वप्रथम ई लोक अदालत कहाँ शुरू की गई? तो इसका आंसर होगा आपका 21 का ए, छत्तीसगढ़। छत्तीसगढ़ में सर्वप्रथम ई लोक, ई लोक का मतलब है आपका ऑनलाइन, ऑनलाइन पोर्टल के द्वारा शुरू की गई है ई लोक अदालत, तो छत्तीसगढ़। नेक्स्ट आते हैं, सदाबहार क्रांति का संबंध किससे है? 22 का आंसर हो जाएगा, दीजिए इसका आंसर। तो इसका आंसर हो जाएगा द्वितीय हरित क्रांति। द्वितीय हरित क्रांति का संबंध सदाबहार क्रांति से है, इसे हरित क्रांति से है, सदाबहार क्रांति, द्वितीय हरित क्रांति। अगर हम लोग बात कर ले ऑपरेशन फ्लड का, तो श्वेत क्रांति को ही ऑपरेशन फ्लड कहते हैं। प्रथम हरित क्रांति उन्नीस सौ छियासठ सड़सठ में हुई थी और यह नॉर्मन बोरलॉग द्वारा हुई थी तथा भारत में इसके जनक जो थे स्वामीनाथन जी थे। द्वितीय हरित क्रांति और कृष्ण क्रांति जो होते वे पेट्रोलियम से संबंधित उत्पाद को कहते हैं। नेक्स्ट है, बिहार में सिंचाई के लिए सर्वाधिक किस साधन का प्रयोग किया जाता है? सिंचाई के लिए सर्वाधिक का बात आ रही है तो इसका आंसर हो जाएगा आपका तेईस का ए, नलकूपों के द्वारा बिहार में सर्वाधिक सिंचाई किया जाता है। अगर क्वेश्चन आ जाए ऑल the above, सर्वाधिक नहीं देके सिर्फ क्वेश्चन रहेगा बिहार में सिंचाई का प्रमुख साधन कौन से हैं, तो उसमें आप नलकूप, तालाब, नहर सभी मारिएगा। नेक्स्ट आते हैं चौबीस, भारत में प्रोटेम स्पीकर नियुक्त करने की व्यवस्था किस देश से ली गई है? तो 24 का आंसर हो जाएगा आपका डी, 24 का डी फ्रांस हो जाएगा। भारत में प्रोटेम स्पीकर, स्पीकर के पहले लोकसभा या राज्यसभा जो स्पीकर होते हैं लोकसभा में, तो पहले प्रोटेम स्पीकर नियुक्त किया जाता है, उसके बाद फिर इसी स्पीकर नियुक्त किया जाता है जब चुनाव होके आया, चुनाव जब संपन्न होता है। तो यह जो व्यवस्था ली गई है वह फ्रांस से ली गई है। बात कर अगर ब्रिटेन की, तो ब्रिटेन से संसदीय शासन आपका ब्रिटेन से लिया गया है, कनाडा से संगठनात्मक व्यवस्था लिया गया है, जर्मनी से आपातकाल की व्यवस्था ली गई है तथा फ्रांस से आपका प्रोटेम स्पीकर गणतंत्रात्मक व्यवस्था भी फ्रांस से ली गई है। 25 नंबर है, महात्मा गांधी के चंपा, चंपारण सत्याग्रह का विरोध किसने किया था?
तो 25 का आंसर हो जाएगा डी, एन जी रंगा के द्वारा इनके सत्याग्रह का विरोध किया गया था। महात्मा गांधी का जो चंपारण सत्याग्रह 1917 में हुआ था, तो किसान नेता आपके राजकुमार शुक्ल के आग्रह पे महात्मा गांधी बिहार आए थे। और अगर बात कर ले कि महात्मा गांधी का पहला सत्याग्रह कहाँ हुआ था, तो वह दक्षिण अफ्रीका में हुआ था। ध्यान रखिएगा, अगर पूछ लिया जाए कि महात्मा गांधी का भारत में पहला कहाँ हुआ था तो चंपारण बिहार में, और अगर पूछ लिया जाए कि पहला कहाँ हुआ था तो आपका दक्षिण अफ्रीका। 26 नंबर है फ्रेंड, भारत के प्रायद्वीपीय भाग में किस प्रकार के वनों की अधिकता है? तो ये जो है आपका 26 का आंसर हो जाएगा, ये आपके आर्द्र पर्णपाती वन भारत के प्रायद्वीपीय भाग में पाए जाते हैं। नेक्स्ट है 27 नंबर, वित्त आयोग में अध्यक्ष के अतिरिक्त कुल कितने सदस्य होते हैं? अतिरिक्त की बात हो रहा है तो वित्त आयोग में अध्यक्ष को हटा के तो अतिरिक्त, तो इसमें जो इसका आंसर हो जाएगा 27 का, 27 का आंसर हो जाएगा आपका बी चार, यानी अध्यक्ष के अतिरिक्त चार सदस्य। यदि अगर अध्यक्ष को लेकर पूछा जाए तो पांच और अध्यक्ष को छोड़ के अतिरिक्त तो चार सदस्य होते हैं। संविधान के अनुच्छेद 280 में वित्त आयोग को परिभाषित किया गया है और वर्तमान में वित्त आयोग के अध्यक्ष हैं एन के सिंह। 2020 से 2025, 2020 2025 इनका कार्यकाल है, पंद्रहवें वित्त आयोग। नेक्स्ट आते हैं, स्पेन एवं फ्रांस में चलने वाली स्थानीय पवन को क्या कहते हैं? स्पेन एवं फ्रांस में, तो 28 का आंसर हो जाएगा आपका डी, मिस्टर, मिस्ट्रल कहते हैं। बात कर ले अगर बिलियर्ड की, तो यह साइबेरिया क्षेत्र, रूस के साइबेरिया क्षेत्र में चलने वाली स्थानीय पवन है। टेम्पोरल जो होता है या मध्य अमेरिकी देशों में चलता है टेम्पोरल पवन, और नॉर्थ जो चलता है यह आपका यूएसए में, उत्तरी अमेरिका में चलने वाली स्थानीय पवन है। नेक्स्ट है 29, जीवाणु में किस प्रकार के राइबोसोम पाए जाते हैं? 29, तो 29 का आंसर हो जाएगा आपका ए सेवेंटी एस, याद रखिएगा 29 का सेवेंटी एस। और बात कर ले अगर राइबोसोम की, तो राइबोसोम जो होता है वह प्रोटीन संश्लेषण में भाग लेता है या सजीव कोशिका के कोशिका द्रव में पाया जाता है। लास्ट है आपका 30 नंबर कि इंटरकॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल की अधिकतम रेंज कितनी होती है? काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड, कहीं ना कहीं किसी एग्जाम में पूछी जाएगी। इंटरकॉन्टिनेंटल, तो इनका जो रेंज होता है वह साढ़े पाँच हजार किलोमीटर यानी पाँच हजार पाँच सौ किलोमीटर से अधिक का जो रेंज होता है उसको हम लोग इंटरकॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल कहते हैं। अगर तीन हजार से साढ़े पाँच हजार किलोमीटर तो इंटरमीडिएट यानी इंटरमीडिएट रेंज बैलिस्टिक मिसाइल यानी एक ही महाद्वीप के अंदर में तो ये होते हैं साढ़े पाँच हज़ार साढ़े, तो आपको साढ़े पाँच हज़ार किलोमीटर से अधिक इंटरकॉन्टिनेंटल ब्लास्टिक मिसाइल। तो फ्रेंड ये थे तीस क्वेश्चन और इसे मैंने डिस्कस भी किया। आप मुझे जरूर कमेंट करके बताइए कि आपका कितना मार्क्स आ रहा है, आपकी तैयारी कैसे है। तो अगर वीडियो पसंद आया है तो मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Take care.